Ukrain में जो हालात बने हुए हैं उससे लगातार भारतीय छात्रों को, नागरिकों को निकालने का सिलसिला जारी है। Haryana के बहुत से छात्र लौट चुके हैं और जो नहीं लौटे हैं उनके लिए भी अब सरकार तमाम कोशिशें कर रही है। हमारे साथ प्रोक्ष चौधरी जुड़ गए हैं। प्रोक्ष, Haryana में खासतौर से उन छात्रों की अगर हम बात करें जो लौट चुके हैं, हालाँकि तस्वीरें हमने देखी हैं, मिठाइयां खिलाई जा रही हैं, स्वागत हो रहा है और ये तस्वीरें लाजमी भी हैं क्योंकि जब अपना कोई युद्ध क्षेत्र में फंस जाता है तो चिंता बढ़ जाती है, लेकिन वापस लौटने पर खुशी होती है। क्या माहौल, क्या मंजर आपने देखा?
जी बिल्कुल, देखिए खुशबू, जिस तरीके से Ukrain की जो स्थिति बनी है, ये रूस ने जब हमला किया और Ukrain में भारतीय छात्र जो पढ़ाई के लिए गए हुए हैं और जब खबर आती है कि सभी छात्र वहां पर फंस गए हैं, ऐसे में लाजमी है कि जो माता-पिता है वो बहुत डर गए थे और उनकी जो स्थिति थी वो इस तरीके की थी कि वो किसी से कुछ भी नहीं कह पा रहे थे। बस उनकी यही ख्वाहिश थी कि जल्द से जल्द उनके जो बच्चे हैं वो सकुशल उनके पास लौट जाए। ऐसे में केंद्र सरकार की तरफ से OprationGanga चलाया गया और लगातार जो Ukrain के अंदर छात्र फंसे।
चलाया गया और लगातार जो Ukrain के अंदर छात्र फंसे हुए हैं उनको किसी न किसी रास्ते से भारत लाया जा रहा है। बात Haryana की करें तो 1815 के आसपास जो छात्र है वो Ukrain में फंसे हुए थे, जिनमें से 1017 के करीब अब तक जो छात्र है वो वापस ला चुके हैं और लगातार OprationGanga के तहत जो छात्र है उनको भारत लाया जा रहा है। और भारत लाने के बाद जो, क्योंकि Haryana सरकार की तरफ से भी लगातार कोशिश की जा रही कि जितने छात्र Ukrain में फंसे हुए हैं उनको जल्द से जल्द भारत सकुशल वापस लाया जा सके। और बात करें माता पिता की तो साफ तौर पर क्योंकि खुशी जो है उनके अंदर जरूर है कि बच्चे सकुशल वापस आए आ गए हैं, लेकिन एक चिंता यह भी है कि जो बच्चे वहां पर पढ़ाई के लिए गए थे वो 4 से 5 साल की पढ़ाई वहां पर कर चुके हैं और एक चिंता का विषय सभी माता पिता के मन में है कि आखिर उनकी पढ़ाई का आगे क्या होगा, क्योंकि बीच में युद्ध छूट चु-, छिड़ चुका है और युद्ध के बाद सभी छात्र वापस आ रहे हैं। तो ऐसे में एक चिंता का विषय भी है, लेकिन साथ साथ खुशी भी है कि सकुशल जो बच्चे हैं, जो छात्र छात्राएं हैं, जो बच्चे हैं, उनके माता पिता जरूर खुश है कि सभी सकुशल वापस आ रहे हैं। और केंद्र सरकार और प्रदेश की सरकार की बात करें तो लगातार उनकी तरफ से यही कोशिश की जा रही कि सभी छात्र छात्राओं को वापस लाया जा सके, सकुशल वापस लाया जा सके और उनके घर तक पहुंचाया जा सके, क्योंकि लगातार चिंता का विषय बना हुआ है जिस तरीके से युद्ध जारी है अभी भी और 11वां दिन है आज। ऐसे में चिंता जो है सभी केंद्र सरकार और प्रदेश सरकार की बनी हुई है। ऐसे में प्रदेश सरकार की तरफ से भी मुंबई हो चाहे दिल्ली हो, वहां पर एक जो स्टेशन बनाए गए हैं ताकि छात्र छात्राओं को कांटेक्ट किया जा सके। साथ ही नोडल ऑफिसर भी बनाए गए हैं ताकि जिन जो छात्र छात्राएं वापस नहीं आ गए आ पाए हैं उनके माता पिता से कांटेक्ट किया जा सके और लगातार उनके कांटेक्ट में बने रहे। जी।
जी, जिस तरह से मुख्यमंत्री मनोहर लाल मिले हैं, हालाँकि ये खुशी भी साझा कर रहे हैं उनके साथ कि वो सकुशल लौट आए हैं, लेकिन ये चिंता भी कहीं ना कहीं उन्होंने व्यक्त की है कि जो छात्र वहां पर फंसे हुए हैं, और एक आश्वासन भी दिया है क्योंकि जो एक कंट्रोल रूम बनाने की बात कही है, साथ ही साथ उपायुक्त हो या तमाम अधिकारी हों, निर्देश दिए गए हैं कि केंद्र सरकार के साथ मिलकर Haryana के उन तमाम छात्रों से संपर्क साधने की कोशिश करें जो Ukrain में है। तो किस तरह से इस कदम को देख रहे हैं?
जी बिल्कुल, देखिए क्योंकि प्रदेश सरकार और केंद्र सरकार जब से ये घटना घटनी शुरू हुई है, जब से ये लड़ाइयाँ चली है, युद्ध हुआ है, ऐसे में अब हर देश के लिए एक बहुत ही चिंता का विषय बना हुआ है, क्योंकि सभी के छात्र छात्राएं जो है वहां पर पढ़ने के लिए जाते हैं और वो फंस चुके हैं। ऐसे में OprationGanga के तहत तो वहां से आ ही रहे, लेकिन अब सबसे बड़ी चिंता का विषय यह है क्योंकि कुछ छात्र आ चुके हैं, कुछ अभी भी वहां पर फंसे हुए हैं और लगातार उनकी तरफ से यही कोशिश की जा रही है कि सभी छात्र छात्राओं को वहां से वापस लाया जा सके ताकि जो जान का जोखिम उनका बना हुआ है वो उनको कम किया जा सके। ऐसे में केंद्र सरकार हो चाहे प्रदेश की सरकार हो Haryana की, उनकी तरफ से लगातार बैठकें भी की जा रही है, यही कोशिश की जा रही है कि जल्द से जल्द सभी जो बच्चे वहां पर फंसे हुए हैं, छात्र फंसे हुए हैं, उनको वहां से घर सकुशल पहुंचाया जा सके। ऐसे में नोडल ऑफिसर बनाए गए हैं, कंट्रोल रूम बनाए गए हैं ताकि पूरी जो नजर है वो बनाई जा रखी जा सके किस तरह की स्थिति वहां पर बनी हुई है और कितने छात्रों से, क्योंकि कुछ छात्र ऐसे भी है जिनसे अभी तक कॉन्टैक्ट नहीं हो पाया है, ऐसे में लगातार उनसे कॉन्टैक्ट करने की कोशिश जो है वो भी प्रदेश सरकार की तरफ से की जा रही है। कंट्रोल रूम बनाए गए हैं, नोडल ऑफिसर बनाए गए जो छात्र Ukrain गए हुए थे और अभी तक उनकी जानकारी नहीं लग पाई है, उनके माता पिता से बात की जा रही है कि आखिर कब गए थे और कब कितनी पढ़ाई है, उनके मोबाइल नंबर से। ऐसे में तमाम कोशिश की जा रही है कि सभी से कॉन्टेक्ट करके उनको वापस भारत लाया जा सके सकुशल। जी
जी प्रोक्ष, एक और सवाल यहां पर आपसे जानना चाहेंगे, क्योंकि देखिए वहां पर जिन भी परिस्थितियों में छात्र पढ़ने गए हैं, जरूरी नहीं है सभी अफोर्ड कर पाते, बहुत से मजबूरियों के तहत किसी ने जमीन बेची, किसी ने उधार लिया, तो ये तमाम चीजों के बीच, परिस्थितियों के बीच छात्र वहां पर पढ़ने गए। अब इस जो सब कुछ हो रहा है उसके बाद छात्र वापस लौट रहे हैं, पढ़ाई पर संकट बन गया है, जो जीवन है उस पर भी संकट लगातार देखने को मिला। तो सरकार की ओर से एक और बात सामने आई है कि अब छात्रों का भविष्य खराब ना हो, इसको लेकर भी इंतजाम किए गए हैं और इंटर्नशिप भारत में उनकी कराई जाएगी। तो क्या ये भी राहत की खबर के तौर पर देख रहे हैं परिजन हो या छात्र हो?
जी बिल्कुल, देखिए क्योंकि सबसे बड़ा चिंता का विषय अब यही है क्योंकि वहां युद्ध छोड़ा हुआ है, ऐसे में क्या क्या आगे किस तरह की परिस्थितियां रहेगी ये कहना बहुत ही जल्दबाजी होगा, किस तरह की परिस्थितियां वहां रहेगी। लेकिन सबसे बड़ा चिंता का विषय उन छात्राओं के लिए, छात्रों के लिए और उन माता पिताओं के लिए है कि जिन्होंने बहुत से पैसा लगाकर अपने बच्चों को पढ़ने के लिए बाहर भेजा, Ukrain भेजा, लेकिन अब क्या वो पढ़ाई लगातार चल सकेगी या नहीं चल सकेगी, इस तरह का विषय जो है उनके माइंड में आ रहा है, उनके जहन में आ रहा है। लेकिन अब कहीं ना कहीं जिस तरीके से बात निकलकर सामने आई है केंद्र सरकार की तरफ से कि इंटर्नशिप उनको कराई जाएगी, हालांकि किस तरह के कदम सरकार की तरफ से उठाए जाएंगे आगे इन फ्यूचर, क्योंकि अभी भी कुछ छात्रों को वापस लाने की जद्दोजहद जो है वो केंद्र सरकार की तरफ से की जा रही है। ऐसे में बहुत बड़ा चिंता का विषय उन माता पिता के लिए जरूर है कि आगे किस तरह की पढ़ाई, क्योंकि बहुत सा पैसा लगाकर बच्चे को बाहर भेजते हैं ताकि उनका भविष्य उज्जवल हो सके, लेकिन जिस तरह की स्थिति अब बनी है ऐसे में चिंता का विषय जरूर है। लेकिन उनके लिए राहत की खबर जरूर है कि अगर केंद्र सरकार की तरफ से इंटर्नशिप कराई जाती है और ऐसे में उनके भविष्य के खराब ना हो, इस तरह के कदम उठाए जाते हैं, तो जरूर उनके लिए एक राहत की खबर उन माता पिता और बच्चों के लिए जरूर है ये।
चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया और हम भी उम्मीद करते हैं कि जो भी छात्र भारत के वहां पर फंसे हैं वो जल्द से जल्द वापस अपनों के बीच लौटे और उनका भविष्य भी खराब ना हो। इसको लेकर भी केंद्र सरकार की ओर से तमाम कदम उठाए जा रहे हैं, इस पर विचार किया जा रहा है।